स्वागत है स्टूडेंट। देखिए यहाँ पे क्वेश्चन दिया हुआ that two objects suspended from the arms of a balance are in equilibrium when completely submerged in water. The mass of one body is 36 gram and its density is 9 gram per centimeter cube. If the mass of the other object is 48 gram then its density in gram per centimeter cube is. देखिए सिंपल है कि हमारे पास एक तराजू टाइप का कोई बैलेंस है, एक तरफ कुछ मास है, दूसरे तरफ भी कुछ मास लटका हुआ है। एक तरफ जो मास है ये 36 ग्राम का है और दूसरे तरफ जो मास है ये हमारा 48 ग्राम का है। ठीक है, अब बोल रहा है कि ये बैलेंस्ड है, आ, इसकी density हमें पता है 9 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब और इसकी density हमें नहीं पता जो हमें निकालनी है। तो देखो इसको बनाने का तरीका क्या है कि इसका जो वजन होगा नीचे लगेगा वेट ऑफ वन, इसका जो वजन होगा ये भी नीचे लगेगा वेट ऑफ टू। तो ये दोनों सेम तो होंगे नहीं क्योंकि एक का वजन मास तो 36 है, दूसरे का मास तो 48 है, तो ये तो सेम होने वाले हैं नहीं। तो यहाँ पर और भी फोर्सेस होगा क्या क्या, एक तो भाई पानी में डुबाया हुआ है तो ऊपर में बॉयंसी फोर्स तो लगेगा ही, इस ये भी पानी में डूबा हुआ तो ऊपर बॉयंसी फोर्स तो लगेगा ही। तो इनका जो नेट वैल्यू होगा, इधर वाले का नेट वैल्यू जो होगा एफ नेट, वो कितना हो जाएगा W one minus F one, और इधर जो नेट फोर्स होगा ये कितना हो जाएगा W two minus F two. तो ये जो नेट फोर्स आ रहा है ये बराबर होना चाहिए तभी तो बैलेंस रहेगा। अगर इधर वाला ज़्यादा हो जाएगा तो इधर झुक जाएगा और उधर वाला ज़्यादा हो जाएगा तो उधर झुक जाएगा। सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, क्योंकि यहाँ पर टेंशन फोर्स आएगा और ये टेंशन फोर्स जो है आपका इन दोनों को, इन दोनों के बराबर ही होगा। ठीक है, तो सिंपल भाषा में आप ऐसे समझो कि जो भी हमारा नेट फोर्स हो रहा है, बॉयंसी ऊपर लग रहा है, वेट नीचे लग रहा है, इसको सब्ट्रैक्ट करके एक नेट वैल्यू आएगा फोर्स का। अगर ये सेम है तो बैलेंस्ड है, नहीं तो फिर बैलेंस नहीं रह पाएगा। ठीक है, चलो तो डब्ल्यू वन, डब्ल्यू वन मतलब वेट ऑफ दिस, तो वेट ऑफ दिस चलो लास्ट में लिखेंगे, अभी एम जी लिख देते ना, एम वन इंटू जी, और वेट ऑफ टू लिख देते हैं एम टू इंटू जी। देखो बॉयंसी फोर्स वन क्या हो जाएगा, density of liquid into volume submerged into g. तो density of liquid rho, volume कितना सबमर्ज्ड है, तो इसका वॉल्यूम यही तो सबमर्ज्ड है ना, तो वॉल्यूम हो जाएगा mass of one divided by density of one, density को रो सिग्मा से दिखा दे, ठीक है, इंटू जी। सेम उसी तरह से बॉयंसी टू लिखेंगे तो density of liquid into volume of the submerged body that is mass by density into g. सारा लिख दिया, अब इक्वेट करते हैं। तो W one minus F one हाँ W one minus F one equals to W two minus F two. सब जगह से जी कैंसिल हो जाएगा, जी यहाँ से, यहाँ से और यहाँ से कैंसिल हो गया, ठीक है। तो क्या बचा, M one minus rho M one by sigma one equals to M two minus rho M two by sigma two. अब यहाँ पर हम लोग को निकालना क्या है, हम लोग को सिग्मा टू निकालना है। सिग्मा टू निकालेंगे, एम वन ले लेते हैं thirty six minus rho one होता है वन, रो कितना वन, पानी का density one gram per centimetre cube into छत्तीस बटा इसका सिग्मा कितना था नौ इक्वल टू एम टू कितना मास था फोर्टी एट माइनस इसका one gram per centimetre cube, M two कितना है अड़तालीस और ये नहीं पता। तो अब यहाँ पे आ जाएगा थर्टी सिक्स, नाइन फोर जा थर्टी सिक्स होता है, थर्टी सिक्स माइनस फोर कितना बचेगा थर्टी टू बराबर forty eight minus forty eight by sigma two. अब ये forty eight by sigma two को एल एच एस में ले जाओ तो प्लस हो जाएगा और उसको थर्टी टू को आर एच एस में ले जाओ तो forty eight minus thirty two सोलह हो जाएगा। यहाँ से आपका सिग्मा टू कितना आ गया अड़तालीस बटा सोलह, सोलह तीन अड़तालीस, मतलब थ्री ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब। तो ये सबसे आसान और सबसे बेस्ट तरीका है। उम्मीद है तुम्हें पसंद आया होगा। लाइक शेयर सब्सक्राइब कमेंट जरूर करना। Thank you so much for watching.